बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक नई सुबह, नया दिन, बहुत सारी ख्वाहिशों, उम्मीदों और ढेर सारी दुआओं के साथ आज का व्लॉग स्टार्ट करते, व्लॉग नहीं है, रेसिपी है। आज है Tamatar Ka Achar मैं बना रही हूँ और मैंने सोचा है कि व्लॉग और रेसिपी को अलग कर देती हूँ, क्योंकि अभी काफ़ी लोगों ने मुझसे पूछा जब टमाटर सस्ते हो गए थे, काफ़ी लोगों ने पूछा कि आपने टमाटर जो टमाटो केचप बनाया था वो कौन से वाले ब्लॉग में बनाया था, तो मुझे खुद ही याद नहीं था कि मैंने कब बनाया था। तो इस वजह से मैंने सोचा है कि अब मैं ब्लॉग में रेसिपी अगर दूंगी तो थंबनेल पर अच्छी सी पिक्चर दे दूंगी कि इसमें ये वाली रेसिपी, या फिर रेसिपी मैं अलग से दे दूंगी, उसके लिए अलग वीडियो बनाऊंगी। कैसे करूँ ये आप लोग मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आप किस तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं, जिसमें रेसिपी हो, डेली रूटीन हो या फिर ट्रैवलिंग ब्लॉग्स हो, जो भी हो आप मुझे ज़रूर बताइएगा।
चलें जी, Tamatar Ka Achar बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने अच्छी क्वालिटी के टमाटर ले लिए हैं। ये बारह टमाटर हैं बड़े साइज़ के, क्योंकि मैंने काफ़ी सारे टमाटर ले लिए थे। मेरा अंदाज़ा था कि मैं किलो या डेढ़ किलो का बनाऊं, लेकिन मैं आपको अंदाज़ा बता रही हूँ कि ये बारह टमाटर हैं और बड़े साइज़ के हैं। और इनको मैंने इस तरीके से काट लिया है। किसी भी शेप में काटें, इसमें कोई वो इशू नहीं है, लेकिन टमाटर अच्छी क्वालिटी के होने चाहिए। आप ये ना सोचें कि केचप बना रहे हैं या फिर अचार बना रहे हैं, उसमें नज़र नहीं आएगा कि टमाटर तो घुल जाएंगे, तो आप गले सड़े पुराने वो नहीं लेने से आपका अचार ख़राब हो सकता है, तो फ्रेश टमाटर लेने। इसके बाद सरसों का तेल मैंने ले लिया है। आप कुकिंग ऑयल में भी ये बना सकते हैं, लेकिन मस्टर्ड ऑयल में ये बहुत टेस्टी बनता है। उसको गर्म किया, इसकी जो हींक आती वो ख़त्म हो गई। उसके बाद ये टमाटर मैंने इसमें डाल दिए हैं। दो चम्मच इसमें मैंने लाहौरी नमक डाला है, आयोडीन वाला, ये दूसरा कोई भी नमक नहीं जो अचार में डलता है, वो वाला सिंपल वाला नमक वो इसमें ऐड कर दिया। इसके बाद ये टमाटरों का अपना पानी है, पानी मैंने इसमें नहीं डाला है, हल्की आंच पर पकाया तो इसका पानी निकल आया है। अब इस पानी को थोड़ा सा मैं ड्राई कर लूँगी और उसके बाद इसका आपने पेस्ट बना लेना है। पेस्ट किसी भी तरीके से आप बना सकते हैं, ब्लेंडर में, जो भी आपके पास है उससे इसका पेस्ट बना लेना है। स्मूथ सा हो और इसमें टमाटर के कोई भी चंक्स वगैरह ना रहें। इसके बाद अचार का मसाला बनाना है। इसके लिए मैंने ले लिया है सूखा धनिया दो चम्मच, राई दाना दो चम्मच, इसके बाद है ज़ीरा दो चम्मच, सौंफ दो चम्मच। जो भी अचार में मसाले डलते, सिर्फ इसमें कलौंजी नहीं है। मेथी दाना एक चम्मच, क्योंकि ये बहुत स्ट्रॉन्ग होता है इसका फ्लेवर, और एक चम्मच इसमें काली मिर्च। काली मिर्च ज़्यादा कर सकते हैं अगर आपको इसका टेस्ट पसंद है तो आप ज़्यादा कर सकते हैं। इसे अब मैं ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। इसका सिर्फ मॉइस्चर जो है वो ड्राई करना है और इसको ज़्यादा पकाना जलाना बिल्कुल भी नहीं है। थोड़ा सा इसको हल्की आंच पर आ, मैंने ड्राई रोस्ट किया। उसके बाद इसका पाउडर बना लेना है। पाउडर बिल्कुल आ, वो पाउडर नहीं करना है, दरदरा सा मैंने पीस लिया है इसको। देखिए इसमें थोड़ी सी काली मिर्च भी आपको नज़र आ रही है। करीब से मैं इस वजह से दिखा रही हूँ कि इस तरीके का इसका मसाला होना चाहिए।
इसके बाद जो पेस्ट बनाया था उसे दोबारा से मैंने रख दिया है पकने के लिए। इसका पानी हमने ड्राई करना है ताकि ये अचार काफ़ी दिन तक सेफ़ रहे, ख़राब ना हो। इसके बाद मैं इसमें इमली ऐड कर दूँगी, क्योंकि ये टमाटर खट्टे नहीं हैं और खटास अचार में होगी तो फिर अचार लगेगा। छः चम्मच मैंने इसमें इमली के ऐड कर दिए हैं। इमली भी एक मीठी आती है, खट्टी आती है, तो वो आपने ले लेनी है। इसके बाद जो अचार का मसाला बनाया था वो मैंने पूरा ही इसमें ऐड कर दिया है और साथ ही मैं इसमें ऐड कर दूँगी कुटी हुई लाल मिर्च एक चम्मच भर के। अगर आपने ज़्यादा चटपटा बनाना है तो काली मिर्च ज़्यादा कर सकते हैं या फिर कुटी हुई लाल मिर्च आप ज़्यादा कर सकते हैं। आ, मेरे घर में मुझे पता है ये ज़्यादा खाया जाएगा तो फिर मैंने मिर्चें कम कर दी हैं। इसके बाद इसको फिर से पकाया और इसके छींटे बहुत उड़ते हैं, इसी वजह से मैंने इसका आ, वो बंद कर दिया, इसको ढक्कन रख दिया है ताकि इधर उधर छींटे ना जाएं। बहुत ही आ, पूरे किचन में भी फैलते हैं तो थोड़ा सा आपने केयर करना है। इसके बाद इसका हम तड़का बनाएंगे। तड़के के लिए मुझे चाहिए लहसुन, मैंने ले लिए हैं दो पूरे लहसुन, बड़ा वाला जो लहसुन होता है वो दो ले लिए हैं। इसको इस तरीके से लंबा लंबा काट लें या फिर इसे क्रश कर लें, कूट लें थोड़ा हल्का सा, जो भी आप, वैसे इस तरीके से ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे खाने में लहसुन ज़्यादा अच्छा लगता है तो मैंने इस तरीके से। इसके बाद सरसों का तेल दोबारा से ले लिया है एक कप भर के। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ कलौंजी एक चम्मच और एक चम्मच इसमें राई दाना कुटा हुआ, थोड़ा सा दरदरा सा कुटा हुआ है राई दाना, वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। इसके बाद वो जो लहसुन मैंने काट के रखा था और कड़ी पत्ता, कड़ी पत्ता जो है उसका भी फ्लेवर काफ़ी स्ट्रॉन्ग सा होता है तो मैंने दस पत्ते इसके लिए थे। और इसे बहुत ज़्यादा जैसे हम कड़ी का तड़का पकाते हैं उस तरीके से नहीं इसको फ्राई करना है, थोड़ा सा इसका भी मॉइस्चर जो है उसको ड्राई करना है बस। इसके बाद ये थोड़ा सा इसको ठंडा कर ले, उसके बाद ये तड़का इसमें डाल देंगे। और सिरका ऐड करना था इससे तड़के से पहले, मैं भूल गई थी तो अभी मैं इसमें सिरका डाल रही हूँ, थोड़ा सा और पकाऊंगी ताकि इसका जो ऑयल जो है वापस निकल आए। आपने सिरका पहले ऐड करना है तड़के से पहले। और ये देखें अचार बनकर तैयार हो चुका है। आप दाल चावल के साथ लें या फिर पराठे के साथ, पराठे के साथ तो बहुत अच्छा लगता है। तो इतनी अच्छी रेसिपी पर, अचार बनाने पर, TmatarKaAchar <laughs> बनाने पर एक लाइक तो बनता है। अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए ताकि नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाए। और ये थी जी आज की वीडियो। आप लोगों को थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। दुआओं में याद रखिए, अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।